तो ये रही एक्टिवा 125 टॉप वेरिएंट और ये रही यहाँ पे इसकी की। अभी की बिल्कुल नहीं है, इसलिए इस पर कुछ डैमेज नहीं है, लेकिन अगर आप भी नई नई स्कूटी लेते हो तो आपको मैं रिकमेंड करूँगा कि आप एक की को संभाल के रख लेना, क्योंकि ट्वेंटी थाउजेंड किलोमीटर्स के बाद ये जो की है वो घिस जाती है पूरी तरह से और बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है लॉक लगाने में और बाकी स्टार्ट होने में भी दिक्कत होती है इसको। तो ये रही 125, इसमें मिलेंगे आपको एलईडी हेडलैम्प्स, यहाँ पे आपको और भी लाइट मिल जाएंगी, यहाँ पे अलॉय व्हील है ब्लैक कलर में और साथ में आपको मिल जाएगी यहाँ पे डिस्क। तो बाकी हम आगे फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे पहले मैं यहाँ पे चाबी लगा लेता हूँ। तो ये हो गई है ऑन यहाँ पे, तो ऐसा दिखता है इसका मीटर, अभी देख लीजिए ऐसा दिखता है इसका मीटर। बाकी यहाँ पे एक स्विच दिया गया है, अगर आप इसको ऑन रखते हो तो ट्रैफिक में खड़े होने के बाद ये खुद ब खुद बंद हो जाती है और थोड़ी सी रेस देने के बाद फिर से ये ऑन हो जाएगी। बाकी यहाँ पे इंडिकेटर्स के साइन दिए गए हैं, यहाँ पे आपको टाइम दिया गया है, यहाँ पे टोटल कितनी स्कूटी चल चुकी है आ, वो दिखाया गया है। और बाकी और भी ज़्यादा फीचर हैं, जैसे यहाँ पे बताया गया है कि कितनी हमने ट्रिप करी है, यहाँ पे कितने लीटर में कितने किलोमीटर चलेगी वो दिखाएंगे, और यहाँ एवरेज दिखाई जाएगी, यहाँ पे 46 दिखाई गई है। ये एवरेज जो है वो फिक्स नहीं है, अगर आप इसको रफ चलाते हो तो ये कम हो जाती है और ये डिपेंड करता है आपकी राइडिंग पे कि किस तरह से आप राइड करते हो। फ्यूल लिड खोलने के लिए आपको यहाँ पे चाबी को थोड़ा सा ऑफ और ऑन के बीच में रखना पड़ेगा, उसके बाद फ्यूल वाला दबाना पड़ेगा। तो यहाँ से डाल सकते हो आप फ्यूल। फ्यूल डालने के लिए काफ़ी बढ़िया यहाँ पे स्पेस दिया गया है। इसको अभी करते हैं बंद और अभी ओपन करके बताते हैं आपको इसकी सीट। तो सीट का बटन मैंने दबा दिया यहाँ पे, तो सीट हो चुकी है ओपन। यहाँ पे आपको मिलेगा एक स्क्रू ड्राइवर, यहाँ एक बड़े नट्स को खोलने के लिए यहाँ पे मिलेगी आपको एक चाबी और साथ में यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स वगैरह और फर्स्ट एड यहाँ पे मिलेगी। और बाकी पुरानी एक्टिवा की तरह ही अंदर से बस फ्यूल लिड को पीछे कर दिया गया है। तो अभी मैं इसको कर देता हूँ बंद। यहाँ पे अगर आप छोटा मोटा कुछ सामान रखना हो वो रख सकते हो, फ़ोन डालना हो और फ़ोन भी डाल सकते हो। यहाँ पे हेलमेट लगाने के लिए यहाँ पे दिया गया है, यहाँ इस इसकी मदद से आप हेलमेट को लटका सकते हो और ये अंदर को बंद भी हो जाता है। अगर आप गांव के एरिया में रहते हो और बोरियां वगैरह स्कूटी पे ढोना चाहते हो तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि ये अंदर को बंद हो जाता है। अगर ये बंद ना हो तो बोरियां इससे फंस के फट सकती हैं, जैसे कि पुरानी एक्टिवा में होता था।
तो पीछे से कुछ ऐसा आपको लुक मिलेगा, बीच में है स्टॉप वाली लाइट और इंडिकेटर साइड में दिए गए हैं। यहाँ पे इसकी एक्सेसरी को भी लगाया गया है, काफ़ी स्टाइलिश पीछे से ये दिखती है और फ्यूल लाइट यहाँ पे ऊपर है। यहाँ पे आगे है इसका डैशबोर्ड। अगर आपके पास और भी कोई व्हीकल है, एक्टिवा है या, या कोई भी और टू व्हीलर है, तो आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी कि कुछ टाइम के बाद ये डल पड़ने लग जाता है और बहुत सारे लोग इसको गैस टॉर्च की मदद से फिर से रिन्यू मतलब इसको फिर से डार्क करने की कोशिश करते हैं और कई लोग तो इसमें पेंट ही कर देते हैं, लेकिन आप बिल्कुल ऐसा मत करना, पेंट बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और गैस टॉर्च की मदद से आप करोगे तो काफ़ी हद तक ये डैमेज भी हो सकता है। तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि ये आप ट्वेंटी रुपीज़ का एक पॉलिश है जो कि आप यहाँ डैशबोर्ड में लगा सकते हो, ट्वेंटी रुपीज़ का है और काफ़ी ज़्यादा ये डार्क कर देगा आपके डैशबोर्ड को। तो जब कभी भी आप अपनी स्कूटी को धोगे तो उसके बाद इस स्पंज को यहाँ पे अप्लाई कर देना, आपका कभी भी ये डैशबोर्ड ख़राब नहीं होगा, डल इसका पेंट नहीं पड़ेगा और बिल्कुल नए जैसा ये लगेगा। तो ट्वेंटी रुपीज़ आप इन्वेस्ट कर सकते हो अपने डैशबोर्ड को बचाने के लिए। तो साइड वाइज लुक इसका कुछ ऐसा लगता है, आप देख सकते हो। पीछे भी यहाँ पे अलॉय व्हील्स हैं, पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिलेगी और आगे जो है वो डिस्क ब्रेक यहाँ पे मिलेगी। तो काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन है, अलॉय भी काफ़ी अच्छे लगते हैं इस पर। पुरानी वाली एक्टिवा में क्या होता था, जैसे यहाँ पे फुट रेस्ट दिए गए हैं तो यहाँ पे एक नट लगता था, वो काफ़ी बार खुल जाता था, गिर जाता था, काफ़ी ज़्यादा ये आवाज़ करने लगता था। तो इसमें बी एस सिक्स में ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया है और अभी इस पर लगता है एक अजीब सा ये नट नहीं है, प्लास्टिक का पीस है जो कि लॉक हो जाता है और ईज़िली ये गिरेगा नहीं और आपको इतनी दिक्कत का सामना करना नहीं पड़ेगा। मेरे फ्रेंड ने भी एक्टिवा बी एस सिक्स ली थी, लेकिन उसको हो चुके हैं दो साल, तो उसकी एक कंप्लेन है कि साइलेंसर का ये वाला नट जो है वो बार बार टूट जाता है। I don't know why कि ये क्यों टूटता है, क्या इसके पीछे रीज़न है। अगर मेरे वाला नेट भी कभी टूटेगा तो मैं आपको इन्फॉर्म ज़रूर कर दूंगा। तो अगर आपका भी ये नेट टूटता है तो इसको वेल्डिंग करा के निकालना पड़ेगा और नया नेट यहाँ पे लगाना पड़ेगा। बात करें इसकी वाइब्रेशन की तो इंजन बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं करता। अगर आप यहाँ पे चलते हो सेवेंटी की स्पीड में, एटी की स्पीड में, फिर भी इंजन बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं करेगा। तो मैं आपको इसमें रेकमेंड तो नहीं करूँगा कि आप एटी की स्पीड पे चलो। नॉर्मल जो इसकी इकोनॉमी स्पीड है वो फिफ्टी से पीछे पीछे ही होगी, जो कि काफ़ी अच्छी आपको एवरेज निकाल के दे देगी। अगर आप इसको टॉप स्पीड पे चलाते हो तो बहुत ज़्यादा आपको दिक्कत का सामना कर, करना पड़ सकता है। एक और चीज़ जो इसमें इम्प्रूव करी गई है, आगे की जो बॉडी है उसका वेट कम कर दिया गया है। बैटरी को शिफ्ट करके यहाँ से यहाँ लगा दिया गया है, नीचे इसकी बैटरी है और आगे से काफ़ी ज़्यादा हल्की हो चुकी है, तो काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल जिसको हम बोल सकते हैं। जैसे आपके सामने कोई एकदम से खड्डा आ जाता है तो एकदम से ये बैलेंस आपसे हो जाएगी और खड्डे में भी नहीं घुसेगी। तो जैसे आपको कहीं टर्न करना हो तो काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाता है अगर आगे वाला वेट कम हो तो। मोड़ पे आप बिल्कुल आसानी से मुड़ सकते हो। आगे वाली यहाँ पे डिस्क है, आपको उसमें एबीएस नहीं मिलता है तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप कॉम्बी ब्रेक का यूज़ करना, मतलब पीछे की ब्रेक लगाना, उसके साथ थोड़ी थोड़ी आगे की ब्रेक भी लग जाएगी। अगर आप एकदम से आगे की ब्रेक लगाते हो तो बैलेंस बिगड़ने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं, क्योंकि इसमें एबीएस नहीं है तो डिस्क प्लेट एकदम से जाम हो जाएगी, तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, आप गिर भी सकते हो।
अगर आप कुआँ साइड में हो तो आप कुएँ के अंदर भी गिर सकते हो।
तो करना यहाँ पे बोल रही है अगर साइड में कुआँ होगा तो आप कुएँ के अंदर भी गिर सकते हो, तो इसलिए आप सेफ्टी का ध्यान रखना, कॉम्बी ब्रेक का हमेशा यूज़ करना, फ्रंट डिस्क का यूज़ बहुत कम करना। तो ये रही ओवरऑल इसका रिव्यू। तो अगर आप भी इसको लेने जा रहे हैं तो ऑन रोड आपको पड़ जाएगी एक दो तक। यहाँ पे आपको इंश्योरेंस जो है वो मिलेगी फर्स्ट ईयर फर्स्ट पार्टी, और बाकी चार साल आपको मिलेगी थर्ड पार्टी इंश्योरेंस। तो इंश्योरेंस आप बाद में एक साल के बाद फर्स्ट पार्टी करा लेना, क्योंकि अगर आपका कोई डैमेज होता है तो आप उसके रिस्पॉन्सिबल खुद होंगे, कंपनी कोई भी क्लेम आपको नहीं देगी। और बाकी इसका पूरा रिव्यू अभी कंप्लीट हो चुका है। ये लगते हैं।